हाय एवरीवन, जय हिंद। हमने अपनी लास्ट की दो वीडियोस में देखा था RURAL MARKETING का मीनिंग, उसके Perspectives एंड RURAL MARKETING की strategies को। मैं उन दोनों वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग पहले वो दो वीडियोस देख लेना, उसके बाद ही ये वाली वीडियो देखना, तभी आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं RURAL MARKETING के challenges को। अब हमने पहले की वीडियोस में ये चीज़ समझ ली है कि कंपनीज ने रूरल मार्केट्स को परस्यू करना शुरू कर दिया है, लेकिन आपको क्या लगता है कि ये बहुत इजी टास्क है? नहीं, इसमें कुछ चैलेंजेस होते हैं। सबसे बड़ा चैलेंज है कल्चरल फैक्टर्स। अब देखो, रूरल एरियाज में लोगों के अपने कुछ कल्चर्स होते हैं, अलग बिलीफ्स होते हैं, तो जो प्रोडक्ट उनके कल्चर के अकॉर्डिंग एक्सेप्टेबल नहीं है वो उस प्रोडक्ट को नहीं खरीदेंगे कभी भी। फॉर एग्जाम्पल, ब्राह्मण्स का विलेज है, वहाँ पर अगर कोई मीट कंपनी जाएगी वो कैसे अपना प्रोडक्ट प्रमोट करेगी? नहीं कर पाएगी, क्योंकि ब्राह्मण्स का कल्चर उन्हें अलाउ ही नहीं करता मीट वगैरह खाना। करेक्ट? और क्या चैलेंज हो सकता है? Existing state of infrastructure is dismal. हमने देखा कि इंफ्रास्ट्रक्चर में इंप्रूवमेंट्स हो रही है रूरल एरियाज में। ये एक अपॉर्चुनिटी तो है कंपनीज को कि वो मूव करें रूरल मार्केट्स की ओर, लेकिन क्या वो एग्जिस्टिंग स्टेट अच्छी है? नहीं। मैंने कई बार स्ट्रेस किया अपनी वीडियो में कि अभी तक कुछ विलेजेस को इलेक्ट्रिसिटी का एक्सेस नहीं है, इंटरनेट का एक्सेस नहीं है। सिचुएशंस तो इम्प्रूव हो रही है नो डाउट, लेकिन वो प्रेजेंटली इतनी अच्छी भी नहीं है कि परस्यू किया जाए रूरल मार्केट्स को। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है कंपनीज के सामने। ऑलराइट, नेक्स्ट चैलेंज है understanding the psyche of rural consumer. अब देखो, मैंने RURAL MARKETING की इंट्रोडक्शन में आपको बताया था कि रूरल कंज्यूमर अर्बन कंज्यूमर से अलग होते हैं, उनका कंज्यूमर बिहेवियर अलग होता है in comparison to urban consumers. तो ये मार्केटर के लिए इम्पॉर्टेंट है कि वो रूरल कंज्यूमर के माइंडसेट को समझे, उनके कंज्यूमर बिहेवियर को अंडरस्टैंड करें, उनके अकॉर्डिंगली प्रोडक्ट्स बनाए, strategies बनाए। लेकिन ये इतना ईजी नहीं है क्योंकि मार्केटर ने अपना फोकस अभी तक अर्बन मार्केट्स पर ही किया हुआ था। ठीक है, अर्बन कंज्यूमर के बिहेवियर को समझा है उन्होंने आज तक, तो मार्केटर को अभी रूरल पीपल की बिहेवियर की अंडरस्टैंडिंग नहीं है इतनी। ठीक है, तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है मार्केटर्स के सामने कि उन्हें रूरल पीपल के बिहेवियर को पहले अच्छे से समझना पड़ेगा। ऑलराइट, अगला चैलेंज है low per capita income in relation to urban areas. अब देखो, मैंने अपनी लास्ट वीडियो में ये पॉइंट डिस्कस किया था कि रूरल पीपल का मेन सोर्स ऑफ इनकम होता है एग्रीकल्चर। तो जनरली रूरल पीपल की पर कैपिटा इनकम कम होती है, as compare to urban people. तो फिर देखो, कंपनी चाहे कितना भी अच्छा प्रोडक्ट बना ले, कितना भी इफेक्टिव प्रमोशन कर ले, लेकिन जब रूरल पीपल की खरीदने की कैपेसिटी ही नहीं होगी, उनकी पर कैपिटा इनकम लो है क्योंकि उनकी परचेजिंग पावर कम है, तो वो कैसे ही प्रोडक्ट खरीद पाएंगे, है ना। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज रहता है मार्केटर्स के लिए, करेक्ट। लास्ट है distribution is nightmare due to scattered markets. जैसे कि हमने देखा था कि मार्केटर्स ने अभी तक अर्बन मार्केट्स को परस्यू किया है, उनके लिए अर्बन मार्केट्स को परस्यू करना इजी होता है क्योंकि वो कॉन्सेंट्रेटेड होती हैं, छोटे जोग्राफिकल एरियाज में होती हैं। लेकिन जो रूरल मार्केट्स हैं वो वाइडली डिस्पर्स्ड है, मतलब वाइडर जोग्राफिकल एरिया में फैली हुई हैं। तो इस केस में एक ऐसा मार्केटर जिसने अभी तक सिर्फ कॉन्सेंट्रेटेड अर्बन मार्केट्स को ही परस्यू किया है, उसके लिए बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि वो डिस्पर्स्ड या स्कैटर्ड रूरल मार्केट को परस्यू करे, क्योंकि वो थ्रू आउट इंडिया फैली हुई हैं, ठीक है। तो मार्केटर के लिए उनको एक्सेस करना, उन तक पहुंच पाना बहुत मुश्किल टास्क है, करेक्ट। तो ये था हमारा आज का वीडियो। इसके साथ ही हमारा RURAL MARKETING ख़त्म होता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much, bye bye.